भारत के युवाओं को आज के हमारे प्रोफ्रेशनस को खुले आसान में आसमान में उड़ने के लिए हौंसला दिया है अउसर दिया है हमने दुनिया में भारत की बिगडी हुई साख उसको भी संभाला है और उसे फिर एक बार नईू चाहियों पर ले गए है अभी भी कुछ लोग कोशिश करने हैं कि दुनिया में हमारी साख को दांग लग जाए है लेकिन दुनिया अब देश को जान चुकी है दुनिया के भविश्य में भारत किस प्रकार से योगदान दे सकता है ये विश्व का विश्वाथ बढ़ता चला जा रहा है और इस दौरा हमारे विपक्ष के साथियों ने क्या किया जब इतनी सानुकल बातावर चारों तरफ संभावना ही संभावना है इन्होंने अविश्वास के प्रस्ताव की आडवे जनता के आत्म विश्वास को तोड़ने की बिफल कोशिश किया है आज भारत के युवां रिकॉर्ड संख्या में नए स्टार्ट अप लेकर के दुनिया को चकीत कर रहे हैं आज भारत में रिकॉर्ड विदेशी निवेश आ रहा है आज भारत का एक्पोर्ट नई बुलंदी को चू रहा है आज भारत की कोई भी अच्छी बात यह सुन नहीं सकते यही उनकी अवस्ता है आज गरीब के दिल में अपने सपने पूरा करने का भरोसा पैदा हुआ है आज देश में आज देश में गरीबी तेजी से घट रही है नीती आयोक के रिपोर्ट के अनुसार पिछले पांच साल में साड़े तेरा करोड लोग गरीबी से बाहर आए आज देश में अपने एक वर्किंग पेपर में लिखता है कि भारत ने अती गरीबी को करीब करीब खत्म कर दिया है आएम एप ने भारत के डीबीटी के और और दूसरे हमारे सोचल वैलफेर स्कीम के लिए आएम एप ने इसे कहा है ये लॉजिस्टिकल मार्वल है आदनिय दिग जी डबल्यू आचो ने कहा है आदनिय दिग जी वर्ल हेल्स और नाइजेशन ने कहा है कि जल जिवन मीशन्स के जरिये भारत में चार लाख लोगों की जान बच रही है ये चार लाख कौन है मेरे गरी, पीडी, सोशित, बंचित परिवारों के मेरे स्वजन है हमारे परिवार के नीचले तपके में जिन्दगी गुजानने के लिए जो मजबूर हुए उनके जन्हें ऐसे चार लाख लोगों की जान बचले की बात दब्लू एचो कह रहा है मानियद्धिक जी डब्लू एचो स्वच्छ भारत अभियान का एनालिजिस करके के कहता है कि स्वच्छ भारत अभियान से तीन लाख लोगों को मरने से बचाया गया है भारत स्वच्छ होता है तीन लाख लोगों की जिन्गी बच्छ तीन लाख है कौन वही जुगी जौप्री में जिन्गी जीने के लिए जो मजबूर है जिनके लिए अनेक कठिनाईयों से गुजारा करना पड़ता है मेरे गरीब परिवार के लोग है शहरों की बस्तियों में गुजारा करने माले लोग गाउं में जीने वाले लोग है और वंचित तपके के लोग हैं जिनकी चान बची है Unisaf ने क्या कहा है यूनिसेफ ने कहा है कि स्वच्च भारत भ्यान के कारा है हर साल गरीबों के 50,000 रुपी बच रहे हैं ये लेकिन भारत की इन उपलब्दियों से बारत की इन उपलब्दियों से कॉंग्रेस समेथ विपश के कुछ दलों को अविस्वास है जो सच्चाई दुनिया दूर से देख रही हैं ये लोग यहां रहते हैं दिखती नहीं है आधनिया देख जी अविस्वास और गमन इनकी रगों में रस्बस गया है वे चन्ता के विस्वास को कभी देख नहीं पाते हैं अब ये जो शुतुर मुर्ग एप्रोच है इसके लिए तो देश क्या कर सकता है आधनिया देख जी जो पुरानी सोच वाले लोग रहते हैं बहुत सोच से सहमत नहीं लेकिन वो कहते हैं कि देखों भाई जब कुछ सुब होता है कुछ मंगल होता है गर में भी कोई अच्छा होता है बच्चे भी कोई अच्छे कपड़े पहनता है ज़राशाथ सुद्रा होता है तो काला तिला ठीका लगा देते हैं आज देश का जो मंगल हो रहा है चारों तरफ देश की जो चारों तरफ वहवाई हो रही है देश का जो जैजे कार हो रहा है तो मैं आपका धन्यवाद चरता हूँ कि काले टीके के रूप में काले कपड़े में अनिकर के सदन में आकर के आपने इस मंगल को भी सुरुचित करने का काम किया है इसके लिए भी मैं आपका नवाज करता हूँ